आपको पता है सबसे बड़ी गलती हम फोटोग्राफर्स क्या करते हैं? camera accessories को इग्नोर करना। या तो हम खरीदेंगे ही नहीं ये सोच के कि वो पैसा हम अपने camera और लेंस में इन्वेस्ट कर देते हैं, वो एक बेटर इन्वेस्टमेंट रहेगा, या फिर हम इतना कॉस्ट कटिंग कर देते हैं कि ठीक है एक Accessory ही तो है तो एक एक चीपर वर्जन भी ले लेंगे, बिल्ड क्वालिटी पे कॉम्प्रोमाइज़ करते हुए तो इतना फ़र्क नहीं पड़ेगा। ये चीज़ें बाद में रियलाइज़ होती हैं because मेरे साथ ये हो चुका है and that is where Peak Design comes into the play, because मैं पिछले डेढ़ साल से slide lite use कर रहा हूँ। So here it is, Peak Design has been kind enough, इन्होंने मुझे कुछ प्रोडक्ट्स भेजे हैं। एक है slide lite, then slide है which is a bigger version, इसका यूजुअली जो विड्थ है स्ट्रैप का वो ज़्यादा रहता है। Then I have leash, ये एक कॉम्पैक्ट कैमरास के लिए camera strap है। एंड then है कफ, जो आप हाथ में पहन के इसको यूज़ कर सकते हो अगर आप camera strap शोल्डर पे यूज़ नहीं करना चाह रहे। तो ये एक कलर है जिसको मैंने काफ़ी मिस करा है, पिछले तीन साल मैंने हर जगह ढूंढा, कहीं नहीं मिला। फिर मुझे पता लगा कि peak design ने ये जो कलर है मिडनाइट ये डिसकंटिन्यू कर दिया था and now they are back with these colours. और अब चार कलर्स आते हैं camera straps में, चाहे वो स्लाइड हो, slide lite हो, कफ या लीश, और वो कलर्स हैं मिडनाइट, ब्लैक, ऐश और सेज। इनमें से आपका कौन सा फेवरेट है कमेंट करके ज़रूर बताना। मुझे मिडनाइट और सेज एकदम बढ़िया और यूनिक कलर्स लगे। तो अब अगर मैं बात करूं कुछ ऐसे फीचर्स जिसकी वजह से मैं पर्सनली slide lite use कर रहा हूं डेढ़ साल से, और वो है एंकर सिस्टम। अब एंकर सिस्टम, ये जो आप यहाँ पे चीज़ देखोगे, और हाँ एक और चीज़ जो आप लोगों ने मतलब पूछ पूछ के कमेंट्स में आ, मतलब इतने कमेंट्स करे हैं कि ये जो चीज़ लगा हुआ है camera में ये एक्चुअली है क्या, तो इसका आज मैं खुलासा आप लोगों के साथ में करूं। ये जो है ये एंकर्स होते हैं और ये peak design के ही हैं एंकर सिस्टम। अब एंकर सिस्टम में क्या है, ये जो camera strap है ना, ये इस तरह से स्ट्रैप है, इसके जो दो एंड्स हैं ये आप इजीली कनेक्ट कर सकते हो और ये इतना ईजी टू यूज़ है ना। तो मान लेते हैं मुझे ये camera अटैच करना है इस camera शोल्डर स्ट्रैप पे, so it is as simple as यहाँ पे ये मैंने इसको मैच करा, यहाँ से ये करा एंड पुश, अटैच हो गया। दूसरे एंड पे भी सेम चीज़ करी, मैंने यहाँ पे ये एंकर को डाला, स्ट्रेच करा और अब मेरा ये जो स्ट्रैप है ये रेडी टू यूज़ है and I can start shooting. Normally एक बिगेस्ट कंसर्न camera straps में यही रहता है कि उसको नीचे से रोटेट करते रहो, निकालो फिर प्लेट निकालो, and it's a very big headache. तो वो कहीं ना कहीं यहाँ पे सॉल्व हो जाता है। और इन टोटल आपको बॉक्स में चार एंकर मिलते हैं प्लस एक प्लेट नीचे जो यहाँ पे मैंने लगाई हुई है। तो अगर आप यहाँ ऊपर नहीं यूज़ करना चाह रहे, because एक बड़ा आपको इशू क्या रहेगा जो मैंने फेस करा है, which is let's suppose मैं camera strap यूज़ कर रहा हूँ, हॉरिजॉन्टल से मैं वर्टिकल ओरिएंटेशन पे आता हूँ, तो कहीं ना कहीं अब होगा क्या, लेंस कैप। अब यहाँ पे सबसे बड़ा आपको इशू क्या रहेगा, ये जो स्ट्रैप है ना ये यहाँ पे बीच में आता है और मुझे इस तरह से हटाना पड़ता है। बट इसका सोल्यूशन क्या है कि इस तरह से मैं यहाँ पे इसको हटा के ये जो नीचे वाला है बेस प्लेट ये अटैच कर सकता हूँ and now I can shoot vertical as well as horizontal और ये काफ़ी ईजी टू यूज बन जाता है। Then talking about the material of the strap, ये है नायलॉन और जैसे peak design इसको डिस्क्राइब करता है सीट बेल्ट नायलॉन मटेरियल, और एग्जैक्टली जो सीट बेल्ट वाला मटेरियल होता है ना वैसा ही ये फील होता है। एंड जब आप यूज़ करोगे ना, मुझे एज सच कुछ नहीं लगा कि कहीं ना कहीं बहुत प्रेशर आ रहा है, और उसका रीज़न है अगर आप स्लाइड वर्जन यूज़ करोगे, स्लाइड में ये पूरा पैडिंग है अच्छा खासा, तो ये जो पूरा प्रेशर है आपका और जो कंफर्ट है वो काफ़ी रहता है। तो ये बेसिकली मेरे राइट शोल्डर पे आता है और यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल रहता है because of this padding. हाँ, एक और चीज़ मैं यहाँ पे बता दूँ, slide lite अगर आप यूज़ करोगे वहाँ पे एज सच कोई पैडिंग नहीं है, but it is more of, अगर मैं एक बेसिक डिफरेंस की बात करूँ, अगर आप एक थोड़ा लाइट वेट camera यूज़ कर रहे हो, मिररलेस camera या क्रॉप सेंसर बॉडी, आप slide lite इजीली यूज़ कर सकते हो। बट अगर आप एक हैवी camera सेटअप यूज़ करते हो then I would suggest to go with slide. तो मेरे लिए camera strap डिसाइड करते हुए सबसे बड़ा फैक्टर होता है कि इसकी ड्यूरेबिलिटी क्या है and at the same time कितना पेलोड ले सकता है। सो peak design क्लेम्स की 90 केजीज तक, चाहे वो स्लाइड हो, slide lite and even leash और कफ भी, मतलब आप सोचो leash which is a very thin camera strap, वो भी 90 केजीज का पेलोड ले सकता है। तो वहाँ पे उस डिपार्टमेंट में तो ऐसा सच कोई इशू नहीं है। मैंने हैवी से हैवी सेटअप भी यूज़ करा है, मैं सत्तर दो सौ लेंस यूज़ करता हूँ, मैं आठ सौ एम एम भी यूज़ करा है, मुझे ऐसा कुछ इशू नहीं दिखा and it is actually very comfortable to carry. उसके बाद यहाँ पे एक ये बहुत बहुत ही अमेजिंग लॉकिंग सिस्टम है peak design का and it's very easy to use. आप बस इसको अनलॉक करके स्लाइड करो, जहाँ पे लॉक करना है वहाँ पे आप इस तरीके से इसको लॉक कर सकते हो। और सिर्फ एक नहीं, एक्चुअली आपको दो लॉक्स मिलते हैं डिपेंडिंग ऑन uh, कौन सा लेफ्ट या राइट वाला आपको ईजिली एक्सेसिबल है। आप ड्यूल सिस्टम यूज़ कर सकते हो लॉकिंग मैकेनिज्म का, और जो लेंथ है स्ट्रैप की वो विद इन सेकेंड्स आप ऑल्टर कर सकते हो। अगर आपको शॉर्टर करना है आप कर सकते हो, लेंथ बढ़ानी है, जैसे मैं स्लिंग में यूज़ करता हूँ तो मैं ज़्यादा लेंथ रखता हूँ, I can use that using this locking mechanism. और वहाँ पे ही इसका नेक्स्ट यूज़ जो मुझे लगा वो है इसकी वर्सिटैलिटी, मतलब सिर्फ स्लिंग की तरह ही नहीं, आप इसको नेक पे भी यूज़ कर सकते हो। तो अगर आप इस तरीके से कुछ नेक पे यूज़ करना चाह रहे हो वीडियोस बनाते हुए, या फिर you like using it on the neck, वो भी आप कर सकते हो। और थर्ड यूज़ है इसका सिंगल शोल्डर। तो अगर आप सिर्फ शोल्डर पे camera लगा के आप घूमना चाह रहे हो, आप कहीं वॉक कर रहे हो, तो आप इसका एक चीज़ क्या सही है, इसको ना रिवर्स कर सकते हो। तो नॉर्मली जब हम स्लिंग में पहनते हैं ना, ये साइड नीचे आता है, बट इसको जब मैं इस तरह से उल्टा करता हूँ और अब अगर मैं सिंगल शोल्डर पे पहनूंगा तो ये जो रबर वाला साइड है ना, ये एक्चुअली जो camera का मूवमेंट है उसको रिस्ट्रिक्ट करता है और वो कैरी करने के लिए काफ़ी ईजी बन जाता है। अब अगर मैं इन तीनों स्ट्रैप्स को कंपेयर करूँ, स्लाइड, slide lite और लीश, सबसे पहली चीज़ जैसा मैंने बताया इन तीनों का जो पेलोड है वो 90 केजीज है।
जो डिफरेंस आता है वो आता है इनकी विड्थ में। सो, slide का जो विड्थ है वो सबसे ज़्यादा है 45 mm, then slide lite is 32 mm और लीश जो है वो 19 mm है। सो, ये जो लीश है जो सबसे थिनेस्ट camera strap है, इसको मैं आपको सजेस्ट करूंगा अगर आप बहुत कॉम्पैक्ट camera यूज़ कर रहे हो या एकदम छोटा से लेंस के साथ आप मिररलेस camera यूज़ कर रहे हो, you can go with leash. और इसका ये सबसे बढ़िया है जो slide and slide lite में वो जो लॉकिंग मैकेनिज्म है, यहाँ पे सीधा आपको क्या करना है, ये एक ऐसा सेक्शन बना हुआ है, यहाँ पे आप इस तरीके से करके इसका जो लेंथ है वो एडजस्ट कर सकते हो। बहुत कूल और बहुत अमेजिंग है। अगर मैं कॉम्पैक्ट camera यूज़ कर रहा होता, this is something I would have got. उसके बाद अगर मैं slide lite की बात करूँ, पैडिंग मिसिंग है जैसा मैंने बताया, apart from that everything is same, locking mechanism भी वैसा ही है। बस एक चीज़ मुझे डिफरेंस लगा, यहाँ पे जो एंकर सिस्टम है, जब इसको निकालते हैं डालते हैं, स्लाइड में आपको एक्चुअली थोड़ा ज़्यादा रूम मिल जाता है। और यहाँ पे इस तरीके से आप देखोगे लेदर टाइप मटीरियल है जो थोड़ा एक्स्ट्रा गैप दे देता है, यहाँ पे वो मिसिंग है। अपार्ट फ्रॉम that इसका बेस्ट पार्ट क्या है slide lite का, कि मैं इतना कॉम्पैक्ट बना सकता हूँ इसको कि ये मेरे पॉकेट में आ सकता है और इसको मैं पॉकेट में कैरी कर सकता हूँ। And at the end slide is something that I would prefer. अगर आप थोड़ा DSLR use कर रहे हो या हैवी uh, आपका कॉम्बिनेशन है camera और लेंस का, then slide is something that you can go for. इन uh, तीनों camera straps के आपको जो बेस्ट बाय लिंक्स हैं वो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। अपार्ट फ्रॉम that आप किसी भी camera स्टोर पे जाके देख सकते हो, you should have Peak Design products available. उसके बाद भी अगर आपको इश्यूज लगे तो मैं एक नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, वो आप चेक कर सकते हो। एंड में I would like to talk about cuff, जो मैं मिस कर गया था। तो कफ एक बहुत इंटरेस्टिंग सा camera accessory है जिसको आप यूज़ कर सकते हो अगर आप इस तरीके से अपने हाथ में इसको रखना चाह रहे हो। कई बार क्या होता है, हम straps नहीं कैरी करना चाहते, हम सिर्फ camera को यूज़ करना चाह रहे हैं और हम चाहते हैं कि रिस्ट में एक ऐसा ग्रिप हो अगर हाथ से camera छूट भी जाए तो नीचे ना गिरे, वो एक्चुअली एक प्रोटेक्शन रहे। तो वहाँ पे ये जो कफ है ये यूज़फुल रह सकता है। और लास्ट में अगर मैं बात करूं अबाउट वारंटी, सो सबसे बढ़िया चीज़ peak design की यही है कि आपको लाइफ टाइम वारंटी मिलती है। आपको जस्ट इसकी वेबसाइट पर रजिस्टर करना है and you can claim life time warranty. So that's it. आपके क्या व्यूज़ हैं कमेंट करके ज़रूर बताना। I will see you in the next video. Till then take care and keep clicking.